हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मेरा नाम है धीरज और आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप लोग अपने फ़ोन को यूज़ करके सेम टू सेम ऐसी डार्क एडिटिंग कैसे कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पे एग्जांपल पिक्स देख सकते हैं, इतनी अच्छी एडिटिंग आप लोग कैसे फ़ोन में कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि ये बहुत ट्रेंडिंग में चल रही है आजकल। एंड इसके अंदर आपको मतलब फ़ोटो इतना अच्छा दिखेगा कि मतलब कहीं पर भी अपलोड करोगे तो सीधा वायरल हो ही जाएगा। ओके, सो मैंने सोचा क्यों ना यार इस टॉपिक पर एक वीडियो बना दी जाए। लेकिन उससे पहले मैं आपको कि अगर आपके फ़ोटो की क्वालिटी एकदम पहले से ही अच्छी है एंड किसी ऐसी लोकेशन पे आपकी फ़ोटो आपने क्लिक करी है तो एकदम अच्छी तरीके से ओनली PicsArt का यूज़ करके ये एडिटिंग हो जाएगी। अगर आपने फ़ोटो कुछ ऐसी लोकेशन पे क्लिक करी है तो उसके लिए हमको लाइटरूम के अंदर भी थोड़ी क्वालिटी एडिट करनी पड़ेगी। अगर आपको नहीं पता कि लाइटरूम के अंदर अपने फ़ोटो के अंदर फुल HD quality कैसे ऐड करें तो आई बटन के ऊपर आपको वीडियो मिल जाएगा, आप लोग वहाँ पर देख सकते हैं। I hope मैं इस वीडियो में भी मतलब पूरा दिखाने की कोशिश करूंगा कि लाइटरूम के अंदर भी कैसे करें। तो मैं अपना कोई सा भी एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लेता हूं मेरी गैलरी में से एंड देखते हैं कि किस तरीके से हम लोग एडिटिंग कर पाते हैं। एंड I hope आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा। सो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने जानबूझ के ऐसे फ़ोटो को सिलेक्ट किया है जिसके अंदर ऐसी ऑलरेडी पहले से कुछ एडिटिंग नहीं है एंड ये एकदम नेचुरली क्लिक किया हुआ फ़ोटो है। I hope आपको इसके अंदर ज़्यादा समझ में आ जाएगा कि मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन हम लोग इसके अंदर एडिटिंग स्टार्ट करने से पहले कुछ स्टेप करेंगे, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा मतलब धूप के अंदर फ़ोटो क्लिक की है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा पहले से ही कॉन्ट्रास्ट लेवल को थोड़ा मतलब पीछे कर लूँगा, जिससे कि मतलब फ़ोटो थोड़ा सा मतलब डल हो जाएगा। ओके वेट, कॉन्ट्रास्ट लेवल को थोड़ा सा हम लोग पीछे कर लेंगे, जिससे कि ज़्यादा ब्राइटनेस भी नहीं दिखेगी एंड फ़ोटो थोड़ा स्टेबल रहेगा। ओके, तो 25% तक मैंने ऑलरेडी कम कर लिया। अब यहाँ पे हम लोग एडिटिंग स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले आपको पता है आप लोग cb editing पहले बहुत पहले करते थे, <laughs> हालांकि अभी कोई करता नहीं है। तो मतलब उसके अंदर आप लोग फेटल 1 फेटल 2 इफेक्ट का यूज़ करते थे। तो इसके अंदर सेम टू सेम आपको वही ट्रिक करनी है, लेकिन इसके अंदर आपको कुछ अलग तरीके से मैं बताऊंगा, इसलिए प्लीज़ पूरा वीडियो देखना अगर आपने यहाँ तक देखा है तो। एंड यहाँ पे आपको इफेक्ट के ऊपर क्लिक करना होगा एंड जस्ट आपको यहाँ पे आर्टिस्टिक में टैप करना होगा एंड फेटल 2 इफेक्ट को आपको टैप करना होगा। तो थोड़ा वेट कर लेते हैं, ये इफेक्ट अप्लाई होते ही मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपके फेस के ऊपर अलग ही शाइन आ जाएगी। तो आपको क्या करना है, ओनली फेस के ऊपर की जो शाइन है ना उसको मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं ये कपड़े के अंदर एकदम आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा शेडो बढ़ गई है सब जगह पर। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इसको एकदम लो कर देते हैं, मतलब तकरीबन ऐसे इस तरीके से करेंगे कि ज़्यादा बुरा भी ना लगे। ओके, तो यहाँ पे 30 29 ओके चलेगा। अब हम लोग बाकी के पार्ट को क्या करेंगे, इरेज करेंगे। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैं ये बाकी के पार्ट को इरेज कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हम लोग बाद में लाइटरूम के अंदर एडिट करने वाले हैं, इसकी वजह से मेरे को ये पार्ट की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। मैं जस्ट यहाँ पे डार्क इफेक्ट मतलब जो मॉडल है, जो भी मतलब सामने बैठा हुआ है आपका जो ऑब्जेक्ट है उसके ऊपर देना चाहता हूँ। तो यहाँ पे जितना भी बाकी का पार्ट है ना हम लोग यहाँ से कर लेंगे इरेज। प्लीज़ ये वीडियो पूरा देखना, आपको पता चल जाएगा कि आप लोग फ़ोन का यूज़ करके कैसे कर सकते हो डार्क एडिट। ओके, सो यहाँ पे फटाफट से कर लेते हैं बाकी का इफेक्ट इरेज, ये वाला भी रह गया है। ओके, तो जस्ट हम क्या करेंगे, यहाँ से इस फोटो को जाएंगे एंड यहाँ से डन करेंगे, यहाँ पे सेव कर लेंगे। इतना होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ड्रॉ टूल के अंदर जाना होगा एंड ड्रॉ टूल के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे इस फोटो को अपने फ़ोन की गैलरी में सेव करना होगा। तो कुछ इस तरीके से मैं सेव करता हूँ। अगर आप चाहो तो ये भी कर सकते हो, इससे आपकी फ़ोटो की क्वालिटी कम नहीं होगी, मतलब फ़ोटो MB में सेव होगा। ओके, तो यहाँ पे टैप एंड यहाँ पे इस फोटो को मैं कर लेता हूँ सेव एंड चलते हैं लाइटरूम में। सो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो लाइटरूम के अंदर हम लोग एंटर हो चुके हैं एंड यहाँ पे जस्ट मैं टैप करूँगा एंड इसकी ब्राइटनेस को कम कर दूंगा जितना हो सके उतना, मतलब फ़ोटो थोड़ा डल दिखना चाहिए क्योंकि फेस के ऊपर मैंने ऑलरेडी साइन ला दी है। क्योंकि मैंने फेस के ऊपर साइन क्यों लाई, अब मैं आपको ट्रिक बताता हूँ मैंने ये क्यों किया। क्योंकि हम जैसे ही यहाँ से स्किन टोन को हाई करेंगे ना तो जो शाइन है वो और ज़्यादा मतलब वाइट हो जाएगी, जिससे कि मतलब ब्राइटनेस तो कम हो ही जाएगी एंड स्किन के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। मैं आपको करके दिखा दूँगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी ब्राइटनेस कम कर दी है एंड यहाँ पे आते ही आपको यहाँ से ना इस फ़ोटो को और भी ज़्यादा कम कर लेना होगा कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ से मैं इस फ़ोटो को थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे शेडो मैंने हाई कर लिया एंड यहाँ पे कर लेता है डन। अब आपको क्या करना है, कॉन्ट्रास्ट को यहाँ से मैं थोड़ा सा हाई कर लेता हूँ 20% तक। ओके, एंड यहाँ पे शेडोज़ को यहाँ पे मैं कम करने वाला हूँ एंड यहाँ पे वाइट्स को मैं हाई कर देता हूँ एंड ब्लैक्स को भी मैं थोड़ा सा हाई कर लूँगा, जिससे कि मतलब आपको लगेगा फोटो में ब्राइटनेस है लेकिन बिल्कुल नहीं है। आप देख सकते हो जो भी डार्क पोर्शन था, अभी मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ इससे क्या फ़ायदा होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो यहाँ पे वाइट वाइट दो डॉट है, सॉरी यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाइट वाइट दो डॉट, उसके नीचे आप लोग यहाँ पे इसकी परछाई देख सकते हो, ये रियल फोटो है। ठीक है, अब रियल फोटो क्या था मैं आपको दिखाता हूँ टैप करके। तो आप देख सकते हो रियल फोटो ये था एंड अभी ये मतलब ये डार्क हो चुका है। ओके, अब इसके अंदर हमको जस्ट इफेक्ट्स डालना है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ आपको क्या करना है। इसके वाइब्रेंस को मैं थोड़ा सा 10% तक हाई कर लेता हूँ, सेचुरेशन को 10% तक कम कर लेते हैं हम लोग। Okay, 5 4 8 9 and 10। Okay, and यहाँ पे चलते हैं मिक्स पे एंड यहाँ पे जो स्किन टोन है ना उसको भी मैं हाई कर लूँगा। आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर आप स्किन टोन देख सकते हो, मैं 25% तक कर लेता हूँ, चलेगा 25। एंड यहाँ पे स्क्रीन की सेचुरेशन भी मैं 10% तक बढ़ा देता हूँ। सो यहाँ पे लग रही है स्किन एकदम फोटोशॉप में वाइट की है वैसा लग रहा है। एंड यहाँ पे स्किन के ऊपर भी डार्क इफेक्ट आ चुका है, आप देख सकते हो यहाँ पे डार्क इफेक्ट, बहुत ही ज़्यादा डार्क इफेक्ट आ चुका है यहाँ पे नीचे की तरफ भी। ओके, अब यहाँ पे क्या करेंगे, जो स्काई है ना उसका कलर हम लोग थोड़ा सा चेंज करेंगे। एंड ये फोटो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव होगा, अगर आप लोग अभी तक पूरा वीडियो देख रहे हो ना आपको समझ में आ रहा होगा।
सेचुरेशन को हाई कर लेंगे, ल्यूमिनेंस को कम कर लेंगे। सो यहाँ पे मैं कर लेता हूँ इसको 10% तक। एंड यहाँ पे पर्पल कलर है उसको थोड़ा सा पीछे लेके चलता है एंड इसकी सेचुरेशन को भी थोड़ी सी हल्की पीछे एंड ल्यूमिनेंस को भी पीछे। एंड यहाँ पे जो कलर है इसको और ज़्यादा डल कर लेंगे, जिससे कि यहाँ पे टी शर्ट में थोड़े चेंजेस आ जाएंगे, आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे कुछ भी नहीं करना, अब आपको क्या करना है, ये जो एक्वा कलर है ना उसको और ज़्यादा थोड़ा पीछे ले जाना है, इसकी सेचुरेशन को हाई कर लेना है बस। एंड यहाँ पे जो ग्रीन कलर है उसको मतलब निकाल दो पूरा, कोई ज़रूरत नहीं है उसकी। ओके, सो यहाँ पे ये पूरा निकल गया, डल हो गया ग्रीन कलर जो था, आप देख सकते हो पीछे भी। तो ये था ग्रीन कलर, उसको निकाल दिया। आप देख सकते हो फोटो के अंदर फ़र्क कितना है, tap before after before after. Okay, तो ये वो वाली एडिट है जो आजकल ट्रेंड में चल रही है, जो लोग मतलब ज़्यादा ओवर एडिट नहीं करते हैं, बैकग्राउंड चेंज नहीं करते हैं, मीन्स की अच्छी अपनी फ़ोटो की क्वालिटी बना के डाल देते हैं मतलब इंस्टाग्राम वगैरह पे। अगर आपने मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जाओ यार कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। एंड यहाँ पे इसकी क्वालिटी को मैं क्या करूँगा, 20% तक बढ़ाऊँगा, ज़्यादा नहीं बढ़ानी क्योंकि हमने ऑलरेडी यहाँ पे मतलब खुद को ही क्वालिटी में <laughs> बहुत कर दिया है। ओके, एंड यहाँ पे क्या करेंगे, शार्पनिंग बढ़ा देंगे एंड मास्किंग नॉइज रिडक्शन बढ़ा देंगे, कलर नॉइज बढ़ा देंगे। इससे क्या होगा, आपका फ़ोटो मतलब 5 MB 3 MB में सेव होगा, क्योंकि ये जो क्वालिटी है ना शार्पनेस वो सारी बहुत ज़्यादा हो जाती है, बहुत मतलब बहुत सारी हो जाती है वो। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फेस स्मूथ, जैसे कि आप देख सकते हैं स्मूथनेस अगर मैं बढ़ा दूँ तो पूरा फ़ोटो कितना स्मूथ हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत स्मूथ हो गया ये फ़ोटो। तो मैं इसको थोड़ा सा लेवल में ले लेता हूँ, डन। अब यहाँ पे क्या करेंगे, लेंस को यहाँ पे लेंस प्रोफाइल को ऑन कर देंगे। जस्ट आपको मेरे स्टेप फॉलो करने हैं और कुछ भी नहीं करना है। आप देख सकते हो आपके सामने मैं एडिट कर रहा हूँ। यहाँ पे कर लेंगे मीडियम, या फिर आप चाहो तो हैवी कर सकते हैं, क्योंकि बहुत लोग हैवी करते हैं, तो मैं अभी हैवी कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को पर्सनली बिल्कुल अच्छा नहीं लगता ये इफेक्ट, वो वाला जो मैंने अभी किया विंटेज इफेक्ट। बस यहाँ पे फिर आपको क्या करना है, प्रोफाइल पे टैप करना है। प्रोफाइल पे टैप करने के बाद आपको क्या करना है, M4 effect जाना है। M4 effect मेरा फेवरेट इफेक्ट है। ओ बॉम यार, ये फ़ोटो आप देख सकते हो क्या हो गया है फ़ोटो, आप देख सकते हो। 1 2 बॉम यार, रियली यार मेरे को ये फ़ोटो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, क्योंकि मैंने ना वीडियो बनाने से पहले मतलब खुद एडिट किया था, उससे भी ज़्यादा अभी अच्छा लग रहा है मेरे को, क्योंकि I know मतलब पता नहीं कैसे मतलब ज़्यादा अच्छा एडिट हो गया है। ओके <laughs> सो पर्सनली बहुत अच्छा लग रहा है। सो बस इसका क्या करेंगे हम लोग, थोड़ा ग्रेन इफेक्ट थोड़ा दे देते हैं। यहाँ पे कहाँ गया, यहाँ पे जाओ एंड यहाँ पे थोड़ा 5% तक दे देता हूँ, जिससे कि फ़ोटो मतलब दूर से फुल HD दिखेगा, लोगों को जूम करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर जूम भी करते हैं तो भी अच्छा ही दिखेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है यहाँ पे। ओके, बस इतना हो गया, कर लो अब यार इस फ़ोटो को सेव।
एंड I hope आपको यार ये वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करो, मेरे ये जो स्टेप्स हैं ना लाइटरूम के वो फॉलो करो। एंड जो मेन इफेक्ट मैंने आपको बताया डार्क इफेक्ट, आप लोग PicsArt में पहले दे दो अपने ऑब्जेक्ट पे, मतलब जिसके ऊपर आपको डार्क डार्क दिखाना है एंड जिसकी स्किन आपको अच्छी दिखानी है, लाइक फोटोशॉप। ओके, तो पहले PicsArt में कर लो, फिर लाइटरूम वाले मेरे स्टेप्स फॉलो कर लो। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा यार, अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, लाइक करो यार, वीडियो को शेयर करो अपने दोस्तों के साथ ये ट्रिक। एंड बस यार इंस्टाग्राम पे आ जाओ जल्दी जल्दी जल्दी। बाय।